तो भाई साहब सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं पूरे एक लाख रुपए का पर्सनल लोन मेरा यहाँ पर अप्रूव हुआ है और यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में क्रेडिट भी हो चुका है। तो अगर आपको instant personal loan की ज़रूरत है तो भाई साहब मार्केट के अंदर बहुत सारे लोन एप्लीकेशन है, लेकिन अगर आप वहाँ पर जाएंगे लोन अप्लाई करने के लिए तो आपको हाई इंटरेस्ट रेट पे करनी होगी और साथ में आपको इनकम प्रूफ वगैरह भी देने होते हैं। लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि जब यहाँ पर बैंक आपको काफ़ी कम इंटरेस्ट रेट पर पर्सनल लोन प्रोवाइड करती है तो फिर आप लोन एप्लीकेशन के चक्कर में क्यों पड़ते हैं। तो किसी भी लोन एप्लीकेशन से लोन लेने से बेटर ये रहेगा कि आप डायरेक्टली किसी भी बैंक से लोन ले लें। अब कौन सा बैंक से लोन लें, तो भाई साहब बैंक ऑफ बड़ौदा आपको instant personal loan provide करती है। सो इस वीडियो के अंदर जानेंगे कि आप किस तरह से बैंक ऑफ बड़ौदा से अपना पर्सनल लोन अप्लाई कर सकते हैं। साथ में अगर आप बैंक ऑफ बड़ौदा से पर्सनल लोन लेते हैं तो आपको कितना इंटरेस्ट रेट पे करनी होगी, कितना किन चीजों का आपको चार्जेस देनी होगी, सारी चीजें इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो आज का ये काफी यूजफुल होने वाला है, वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों बैंक ऑफ बड़ौदा से पर्सनल लोन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको बैंक ऑफ बड़ौदा के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा, इस पेज पर आना होगा। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, साथ में मैंने कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दिया है, तो आप जैसे ही उस लिंक पर क्लिक करेंगे आप इस पेज पर आ जाएंगे। और इस पेज पर आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको पर्सनल लोन का ऑप्शन मिल जाएगा और नीचे की तरफ थोड़ा सा आएंगे तो यहाँ पर आपको अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन मिलेगा। बैंक ऑफ बड़ौदा से पर्सनल लोन लेने के लिए यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे। नेक्स्ट पेज पर आने के बाद यहाँ पर आपको कुछ डॉक्यूमेंट के बारे में बताए जाएंगे। बैंक ऑफ बड़ौदा से जो आप पर्सनल लोन अप्लाई करेंगे तो आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट वगैरह होनी चाहिए। सबसे पहले आपके पास एक मोबाइल नंबर होनी चाहिए, साथ में आपके पास आधार नंबर होना चाहिए और उस आधार नंबर से कोई ना कोई मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए। इसके अलावा आपके पास पैन कार्ड होनी चाहिए। इसके अलावा आप जिस मोबाइल फोन से पर्सनल लोन के लिए अप्लाई करेंगे उसका कैमरा अच्छा होना चाहिए, माइक्रोफोन सही होना चाहिए, उसमें इंटरनेट कनेक्टिविटी वगैरह होनी चाहिए। तो यहाँ पर आप डॉक्यूमेंट वगैरह सारी चीज़ें चेक कर लेंगे। अब थोड़ा सा नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको इंटरेस्ट रेट के बारे में बताया जाएगा कि आप जितना लोन लेंगे उस पर में आपको कितना इंटरेस्ट रेट चार्ज की जाएगी। अब यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो भाई साहब बैंक ऑफ बड़ौदा आपको दो तरह से पर्सनल लोन प्रोवाइड करती है, जिसमें पहला हो गया आपका प्री अप्रूव्ड पर्सनल लोन और दूसरा यहाँ पर डिजिटल तरीके से डिजिटल पर्सनल लोन आपको प्रोवाइड करती है। अब इन दोनों में डिफरेंट क्या है, चलिए इसके बारे में पहले समझते हैं। जो आपको यहाँ पर में pre approved personal loan provide की जाती है, इसका जो मिनिमम अमाउंट है वो है पचास हजार और जो मैक्सिमम अमाउंट है वो है पाँच लाख। मतलब कि पचास हजार रुपया से लेकर के पाँच लाख रुपए तक का पर्सनल लोन के लिए आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं प्री अप्रूव्ड पर्सनल लोन में। वही अगर हम इसकी इंटरेस्ट रेट की बात करें तो भाई साहब यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं बारह परसेंट से लेकर के सोलह परसेंट तक आपको इंटरेस्ट यहाँ पर चार्ज की जाएगी, ये पर एनम है। अब अगर आप यहाँ पर प्री अप्रूव्ड पर्सनल लोन में टाइमिंग पीरियड अगर आप देखेंगे कि आप कितने दिन के लिए लोन ले सकते हैं तो भाई साहब यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं, यहाँ पर आप अठारह मंथ से लेकर के अठारह महीने से लेकर के छत्तीस मंथ छत्तीस महीने तक के लिए आप पर्सनल लोन यहाँ पर ले सकते हैं। वही अगर आप एपीआर परसेंटेज अगर आप देखेंगे यहाँ पर ये एनुअली है तो ये यहाँ पर 15 परसेंट से लेकर के 19 परसेंट तक आपके ऊपर चार्ज की जाएगी, जो कि दूसरा लोन एप्लीकेशन से काफी कम है। वही अगर हम प्रोसेसिंग चार्ज की बात करें तो भाई साहब आप यहाँ पर देख सकते हैं किसी भी दूसरा लोन एप्लीकेशन से काफी कम आपके ऊपर प्रोसेसिंग चार्ज लगाई जाएगी। आपका लोन जितना तक का अप्रूव होगा उस लोन अमाउंट के ऊपर सिर्फ दो परसेंट का ही आपको प्रोसेसिंग चार्ज देने होंगे। इसके अलावा अगर आप प्री अप्रूव्ड लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो भाई साहब यहाँ पर मैं आपको ना ही कोई इनकम प्रूफ देने पड़ेंगे और ना ही आपको बैंक स्टेटमेंट देने पड़ेंगे और ना ही आपको कोई आईटीआर वगैरह सबमिट करने पड़ेंगे। मतलब कि बिना डॉक्यूमेंट का, बिना इनकम प्रूफ का आप यहाँ पर मैं प्री अप्रूव्ड पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बैंक ऑफ बड़ौदा जो आपको pre approved personal loan provide करती है, इसमें आपको कौन कौन से फैसिलिटी मिल जाते हैं, कितना तक का आपको प्रोसेसिंग चार्ज देने पड़ेंगे, क्या इंटरेस्ट रेट आपके ऊपर लगाई जाएगी, ये सारी चीज़ें आप समझ गए होंगे या फिर आप यहाँ से भी ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। चलिए अब यहाँ पर जो डिजिटल तरीके से डिजिटल पर्सनल लोन आपको बैंक ऑफ बड़ौदा प्रोवाइड करती है, इसके बारे में भी कुछ जान लेते हैं। अब यहाँ पर मैं अगर आप ध्यान से देखेंगे तो डिजिटल पर्सनल लोन जो आप यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो भाई साहब यहाँ पर मैं मिनिमम पचास हजार रुपया के लोन अमाउंट जो है सो यहाँ पर मैं आपको प्रोवाइड की जाती है और मैक्सिमम दस लाख रुपए तक का पर्सनल लोन आपको प्रोवाइड की जाती है। मतलब कि पचास हजार रुपया से लेकर के दस लाख रुपए तक का पर्सनल लोन के लिए आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम इंटरेस्ट रेट की बात करें तो भाई साहब इसमें भी आपको बारह परसेंट से लेकर के अठारह परसेंट के हिसाब से आपसे इंटरेस्ट चार्ज की जाएगी। इसके अलावा अगर हम लोन पीरियड की बात करें कि आप कितने दिन के लिए लोन यहाँ पर ले सकते हैं तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक साल से लेकर के पाँच साल तक के लिए आप पर्सनल लोन के लिए यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ट्वेल्व मंथ से सिक्सटी मंथ तक के लिए। अगर हम इसके एपीआर परसेंटेज रेट की बात करें तो भाई साहब ये यहाँ पर में काफी कम है दूसरे लोन एप्लीकेशन के हिसाब से। यहाँ पर मैं एपीआर जो एनुअल परसेंटेज रेट है वो आपको फोर्टीन परसेंट से लेकर के ट्वेंटी थ्री परसेंट तक आपके ऊपर चार्ज की जाएगी। वही अगर हम प्रोसेसिंग चार्ज की बात करें तो वो आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं, आपका लोन जितना तक का अप्रूव होगा उस लोन अमाउंट के ऊपर सिर्फ दो परसेंट तक का ही आपके ऊपर जो है सो यहाँ पर मैं प्रोसेसिंग चार्ज लगाई जाएगी। तो यहाँ पर मैं जो आपको bank of Baroda digital personal loan provide करती है इसके बारे में आप समझ गए होंगे। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेंगे कि आपको कौन सा लोन चाहिए। अगर आपको पाँच लाख से ज़्यादा का लोन चाहिए तो आप यहाँ पर मैं डिजिटल पर्सनल लोन के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। पचास हज़ार रुपया से लेकर के दस लाख रुपए तक का लोन आप यहाँ पर में ले सकते हैं। लेकिन अगर आपको दस लाख से कम का लोन चाहिए तो आप यहाँ पर मैं प्री अप्रूव्ड पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा आपको दो तरह से पर्सनल लोन प्रोवाइड करती हैं। आप सारी चीज़ें अच्छे से समझ गए होंगे या फिर आप अपने हिसाब से यहाँ पर अच्छे से चेक कर लीजिएगा। चलिए अब ये जानते हैं कि आप किस तरह से पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए थोड़ा सा नीचे की तरफ आएंगे और नीचे की तरफ आने के बाद यहाँ पर देखेंगे आपको प्रोसीड का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे। नेक्स्ट पेज पर आने के बाद जो भी आप मोबाइल नंबर देना चाहते हैं अपना एक मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर कर देंगे।
और इसके बाद जैसे ही आप मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पर बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से एक ओटीपी कोड सेंड की जाएगी। जो भी ओटीपी कोड आएगा यहाँ पर ओटीपी कोड एंटर कर देंगे और यहाँ से सबमिट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज पर आने के बाद अब यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि क्या आप बैंक ऑफ बड़ौदा का अकाउंट होल्डर हैं। अगर मान लीजिए बैंक ऑफ बड़ौदा में आपका कोई भी अकाउंट है, चाहे तो सैलरी अकाउंट, करेंट अकाउंट या फिर सेविंग अकाउंट, तो भाई साहब यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और अगर आपका कोई भी अकाउंट है बैंक ऑफ बड़ौदा के अंदर तो भाई साहब यहाँ पर मैं यस करेंगे। अगर आपका कोई भी अकाउंट बैंक ऑफ बड़ौदा के अंदर नहीं है तो आप यहाँ पर नो करेंगे। तो मेरा कोई भी saving account bank of Baroda के अंदर नहीं है, मैं इसको यहाँ पर नो कर देता हूँ। यहाँ पर अकाउंट होल्डर टाइप सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड के नंबर एंटर करना होगा। जो भी आपके आधार कार्ड के नंबर होगा यहाँ पर एंटर करेंगे और इसके बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर में आधार वेरिफिकेशन के लिए एक ओटीपी कोड सेंड की जाएगी। जो भी ओटीपी कोड आएगा अपना ओटीपी कोड एंटर कर देंगे और इसके बाद इस टर्म्स एंड कंडीशन को टिक लगा करके एक्सेप्ट करेंगे और इसके बाद यहाँ से सबमिट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे। अब यहाँ पर आपको लोन अमाउंट सेलेक्ट करना होगा कि आपको कितने तक का पर्सनल लोन चाहिए। मिनिमम आप यहाँ पर पचास हजार रुपये तक का लोन ले सकते हैं और मैक्सिमम आप दस लाख रुपए तक का लोन यहाँ पर ले सकते हैं। तो आपको जितना तक का लोन चाहिए यहाँ पर मैं आप लोन अमाउंट को सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर लोन अमाउंट सिलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पर आपको टाइमिंग पीरियड सिलेक्ट करना होगा कि आपको कितने दिन तक के लिए लोन चाहिए। मिनिमम आप 12 मंथ के लिए 1 ईयर के लिए ले सकते हैं और मैक्सिमम आप 60 मंथ के लिए 5 ईयर तक के लिए यहाँ पर लोन ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपका एड्रेस और आपका नेम, डेट ऑफ बर्थ सारी चीजें आपके आधार कार्ड से ऑटोमेटिकली पहले ही ले ली जाती है। अब जो भी आपका जेंडर होगा, जेंडर आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और जो भी आपका पैन कार्ड के नंबर होंगे आप अपना पैन कार्ड के नंबर यहाँ पर एंटर करेंगे। आपका मोबाइल नंबर पहले से यहाँ पर आ जाएगा। आपका रिलीजन टाइप क्या है, रिलीजन टाइप आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। आपका मैरिटल स्टेटस क्या है वे आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। आपका फर्स्ट नेम ऑफ फादर मतलब कि फादर के फर्स्ट नेम यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद जैसे ही आप वहां पर में नेक्स्ट करते हैं आप अगले पेज पर आते हैं और यहाँ पर आपके सामने कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आ जाते हैं और जो भी आपका लोन यहाँ पर अप्रूव होता है वे आपके सामने यहाँ पर आ जाते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो भाई साहब डेढ़ लाख रुपए तक का लोन मेरा यहाँ पर अप्रूव हुआ है। तो आपका जितना भी लोन अप्रूव होगा वे आपके सामने यहाँ पर में आ जाएंगे। अब नीचे में आपको अपना टाइम पीरियड आपको सिलेक्ट करना होगा कि आपको कितने दिन तक के लिए ये लोन चाहिए और साथ में आपको यहाँ पर पर्पस ऑफ लोन आपको सिलेक्ट करनी होगी कि आप जो यहाँ पर पर्सनल लोन ले रहे हैं वो आप किस पर्पस के लिए यहाँ पर ले रहे हैं। अब नीचे में अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपका जो भी लोन अप्रूव होता है उसके कुछ इंटरेस्ट रेट और जो भी उसका प्रोसेसिंग चार्ज वगैरह होती है उन सब के बारे में यहाँ पर बताई जाती है।
जैसे कि मेरा जो यहाँ पर मैं लोन अप्रूव हुआ है तो मेरा डेढ़ लाख रुपए का लोन यहाँ पर अप्रूव हुआ है और उसके ऊपर अगर आप इंटरेस्ट रेट देखेंगे तो 13.9 परसेंट का मुझे इंटरेस्ट चार्ज की जाएगी। साथ में उसका जो प्रोसेसिंग फीस होगा वे यहाँ पर तीन हजार रुपया रहने वाले हैं। और इसके अलावा यहाँ पर स्टाम्प ड्यूटी के नाम पर चार सौ अट्ठासी रुपया मुझे चार्ज की जा रही है। वही मेरा जितना भी लोन अप्रूव हुआ है उसके ऊपर जो जीएसटी चार्ज की जा रही है वो यहाँ पर पाँच सौ चालीस रुपया चार्ज की जा रही है। इसके अलावा जो मेरा लोन यहाँ पर अप्रूव हुआ है इसका अगर आप ई एम आई देखेंगे तो भाई साहब यहाँ पर पाँच हजार एक सौ उन्नीस रुपया का ई एम आई बना है, ये मुझे हर महीने पेमेंट करनी होगी। इसके अलावा जो मेरा डेढ़ लाख रुपए का लोन अप्रूव हुआ है तो उसमें से ये जितनी भी चार्जेस हैं ये सारे चार्जेस को कट करके जो मेरे अकाउंट में बैलेंस ट्रांसफर की जाएगी वो एक लाख पैंतालीस हजार नौ सौ बहत्तर रुपया ट्रांसफर की जाएगी। तो यहाँ पर मैं आप अपने लोन के सारी डिटेल आप यहाँ पर मैं चेक कर सकते हैं, ये सारी चीजें आप यहाँ पर मैं चेक कर लेंगे और नीचे में देखेंगे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन मिलेगा, दोनों ही बॉक्स में टिक लगा करके एक्सेप्ट कर लेंगे और नीचे में आपको प्रोसीड का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे। अब यहाँ पर आपको केवाईसी कंप्लीट करनी होगी। केवाईसी भी डिजिटल तरीके से ही हो जाता है, बस आपको अपना आधार नंबर यहाँ पर में फिल करना है, जो भी आपका आधार नंबर होगा, और इसके बाद सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर में आधार वेरिफिकेशन के लिए बस एक ओटीपी कोड सेंड की जाती है, अपना ओटीपी कोड फिल करेंगे और आपका केवाईसी यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। जैसे ही आपका आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे और यहाँ पर आपके सामने एग्रीमेंट वगैरह आ जाते हैं। जो भी एग्रीमेंट आपके सामने आते हैं इसको आप अच्छे से रीड कर लीजिए। साथ में इस एग्रीमेंट का पीडीएफ आपको ईमेल भी कर दी जाती है और आपको टेक्स्ट एसएमएस में भी एक लिंक प्रोवाइड कर दी जाती है। तो यहाँ पर आपको जो एग्रीमेंट दी जाएगी बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से लोन का, इस एग्रीमेंट को आपको अच्छे से रीड कर लेना है। इस एग्रीमेंट के अंदर आपको अपने लोन के सारी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद जैसे ही आप वहां पर उस एग्रीमेंट को रीड करके टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके आप वहां पर सबमिट करते हैं तो भाई साहब आपका लोन यहाँ पर सक्सेसफुली जो है सबमिट हो जाता है लोन एप्लीकेशन। और यहाँ पर आपके सामने thank you का मैसेज आ जाता है और जो भी आपका लोन अमाउंट होता है वे आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाती है। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं, यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से बताया गया है कि भाई साहब जो भी आपका लोन अमाउंट है वे आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दी गई। इसके अलावा आप यहाँ पर एसएमएस भी देख सकते हैं, जो मेरा लोन अमाउंट हमारे अकाउंट में ट्रांसफर की गई है, यहाँ पर क्लियरली यहाँ पर आप एसएमएस देख सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ लोगों के मन में कंफ्यूजन सा होगा कि भाई साहब अभी तक तो मेरे से कोई भी अकाउंट डिटेल्स नहीं ली गई है, मैंने कोई भी अपना बैंक का डिटेल्स यहाँ पर फिल नहीं किया है, तो मेरे कौन सा बैंक में जो है सो लोन अमाउंट ट्रांसफर की जाएगी। तो आपको बताना चाहूँगा अभी मैं जिसका लोन यहाँ पर अप्लाई किया हूँ तो उनका बैंक ऑफ बड़ौदा में सेविंग अकाउंट है, तो उनके बैंक ऑफ बड़ौदा वाले सेविंग अकाउंट में ही उनका लोन अमाउंट ट्रांसफर कर दिया गया है, इसलिए उन्हें यहाँ पर में कोई भी बैंक के डिटेल्स फिल करने की जरूरत नहीं पड़ा। लेकिन वही अगर आपका बैंक ऑफ बड़ौदा में सेविंग अकाउंट या फिर कोई भी अकाउंट नहीं है तो उस केस में आपको इससे पहले आपको अपने डिटेल्स फिल करने होते हैं, अकाउंट के अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड वगैरह फिल करने होते हैं।
और इसके बाद जो भी आपका लोन अमाउंट होते हैं वे आपके उस बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाते हैं। तो I hope आप समझ गए होंगे कि आप किस तरह से बैंक ऑफ बड़ौदा से पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके मन में किसी भी तरह का क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।